इन्वेस्टर्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल STOCK BAJAR में। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के चलिए वीडियो के टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं bajaj auto share के बारे में, जिसमें कि शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल के आई है एंड उसके चलते हमें शेयर प्राइस में भी काफ़ी अच्छा रिएक्शन देखने को मिल रहा है। तो चलिए वो न्यूज़ जाने उससे पहले देख लेते हैं शेयर का परफॉर्मेंस कैसा रहा था। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, शेयर ने आज वह एक परसेंट की तेज़ी दिखाई है एंड शेयर सुबह से ही ऊपर की ओर हमें निकलता हुआ दिखा था। हालाँकि बाद में थोड़ी गिरावट आई थी, लेकिन मार्केट एंड होते तक फिर से हमें इसमें तेज़ी देखने को मिली थी। तो आज ये अड़तीस सौ रुपये पे गैप अप ओपन हुआ था एंड वहीं से हाई बना चुका है अड़तीस सौ इकतालीस रुपये का एंड लो बनाया था तीन हज़ार सात सौ इक्यासी रुपीज़ का। तो वहीं अगर हम पिछले पाँच दिन की बात करें तो उसमें भी आपको लगातार तेज़ी ही देखने को मिल रही है। तो एक मंथ की बात करें तो यहाँ पे आपको एक गिरावट बड़ी देखने को मिल रही है, जो कि है चौदह जून के दिन, जो कि हम सभी जानते हैं कंपनी के बारे में बायबैक की न्यूज़ आई थी एंड चौदह जून को इसके बारे में मीटिंग हुई थी। तो बायबैक की न्यूज़ के आने से आप देख सकते हो यहाँ पे हमें काफ़ी तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन जैसे ही बायबैक कैंसिल हो गया, जैसा हम जानते हैं, उसके बाद चौदह जून को इसमें काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, लेकिन उसके बाद शेयर संभलता हुआ हमें एक बार फिर से अड़तीस सौ के लेवल पे आता हुआ दिखा है। तो एंड पिछले दो दिन में काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखाई दी है। तो इसके पीछे भी वही न्यूज़ है जिसके कारण ये गिरा था। जी हाँ, तो शेयर मार्केट में ऐसा होता ही रहता है कि जिस न्यूज़ के कारण शेयर चढ़ता है वही न्यूज़ उसे गिरा देती है, लेकिन एक बार फिर से वही न्यूज़ ने शेयर को ऊपर भी चढ़ाया हुआ है। तो आइए जान लेते हैं उस बायबैक की न्यूज़ के बारे में। कि हमने बताया कि चौदह जून को एक मीटिंग हुई थी, उसमें बजाज होल्डर्स के बोर्ड डायरेक्टर्स ने बायबैक के बारे में चर्चा की थी एंड उनको लगा था कि अभी बायबैक देने में और भी कंपनी को सोच विचार करने की ज़रूरत है एंड इस कारण से उन्होंने बायबैक उस टाइम कैंसिल कर दिया था, पोस्टपोन कर दिया था। तो उसके कारण हमें गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन उसके दस दिन बाद फिर से बोर्ड ने बायबैक के लिए सोचने के लिए एक मीटिंग रखी है, जो कि जून सत्ताईस यानी कि मंडे के दिन होने वाली है। एंड कंपनी बायबैक के बारे में सोच विचार करेगी एंड बायबैक लाना है या नहीं लाना है वो हमको बताने वाली है। तो इसके चलते हमें शेयर में इतनी तेज़ी देखने को मिल रही है एंड एक बार फिर से शेयर होल्डर्स के लिए अच्छी न्यूज़ निकल के आई है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो पहले, पहले कंपनी बोर्ड ने बायबैक के लिए मीटिंग रखी, बायबैक कैंसिल किया, लेकिन इसके बाद फिर से एक बार बायबैक के लिए मीटिंग रखी है। तो हम यहाँ पे ऐसा मान सकते हैं कि शायद से इस बार हमें बायबैक देखने को ज़रूर मिलने वाला है। यानी कि अगर कंपनी को बायबैक लाना ही नहीं होता तो ये दोबारा इसके ऊपर मीटिंग नहीं रखते। तो यहाँ पे चांसेस ज़्यादा है कि कम इस बार हमें बायबैक मिल ही जाएगा। हालाँकि अभी भी ये श्योर नहीं है, क्योंकि ये पूरे का पूरा कंपनी बोर्ड के ऊपर जाता है कि बायबैक देना है या नहीं देना, इसलिए अभी भी कंफर्म नहीं है, लेकिन चांसेस पिछली बार से ज़्यादा है क्योंकि ये दोबारा मीटिंग होने जा रही है। तो जैसे ही 27 तारीख को बायबैक से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आएगी, हम हर बार की तरह आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर देंगे। तो इसके लिए चैनल से ज़रूर जुड़े रहे एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, साथ ही अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी इस न्यूज़ का फ़ायदा ले सके, इस न्यूज़ के बारे में जान सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।